Hello guys, welcome to another video of stock market. Friends, Schaeffler India की ओर से मार्च क्वार्टर की फाइनेंशियल रिजल्ट पेश हो चुका है, जो कि आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो गाइज, हम लोग आ चुके हैं स्टेटमेंट में। यहाँ पे आपको दिख रहा होगा अनऑडिटेड फाइनेंशियल रिजल्ट है मार्च क्वार्टर का, और ये वाली पोर्शन है क्वार्टर एंडेड और ये वाली पोर्शन है फाइनेंशियल ईयर का, जो कि 22 और 21 का है। यहाँ पे देखिएगा। अब हम लोग चलते हैं कंपनी के फाइनेंशियल रिजल्ट्स पे। यहाँ पे देख सकते हैं मिलियंस में नंबर्स दिए गए हैं। इनकम की बात करेंगे तो 1726 करोड़ का इनकम जनरेट हुआ है, जबकि पिछले क्वार्टर में 1812 करोड़ का इनकम जनरेट हुआ था और मार्च 22 क्वार्टर में 1587 करोड़ का इनकम जनरेट किया था। तो इस बार का इनकम अगर देखिएगा तो quarter on quarter, year on year दोनों में यहाँ पे तेजी है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में बहुत ज़्यादा गिरावट, लेकिन ईयर ऑन ईयर में तेजी देखने को मिल रहा है। एक्सपेंसेस 1432 करोड़ का है, पिछले क्वार्टर में 1503 करोड़ था और मार्च 22 क्वार्टर में 1310 करोड़ का एक्सपेंस हुआ था। कंपनी का एक्सपेंस भी यहाँ पे डाउन हुआ है, क्योंकि गाइस कंपनी का इनकम डाउन हुआ है तो एक्सपेंसेस भी डाउन हुआ है, लेकिन ईयर ऑन ईयर में एक्सपेंसेस इंक्रीज किया क्योंकि कंपनी का इनकम में इंक्रीज हुआ है। प्रॉफिट अगर देखा जाए तो 219 करोड़ का है, पिछले क्वार्टर में 230 करोड़ था और मार्च 22 क्वार्टर में 207 करोड़ का प्रॉफिट था। क्वार्टर ऑन क्वार्टर की प्रॉफिट्स में डाउन है, लेकिन ईयर ऑन ईयर में तेजी देखने को मिल रहा है। ईपीएस 14 रुपीज़ का है, जो कि पिछले क्वार्टर 14.8 रुपीज़ का था और मार्च 22 क्वार्टर में 13.3 रुपीज़ का ईपीएस था। तो ईपीएस क्वार्टर ऑन क्वार्टर में गिरावट है, लेकिन ईयर ऑन ईयर में तेजी देखने को मिल रही है। तो यहाँ पे गाइस देख सकते हैं कंपनी का जो रिजल्ट आया है बहुत ही एवरेज है, क्योंकि क्वार्टर ऑन क्वार्टर के रिजल्ट बहुत ज़्यादा वीक है, क्योंकि प्रॉफिट और इनकम दोनों में गिरावट है, लेकिन ईयर ऑन ईयर में तेजी देखने को मिला। सेगमेंट वाइज रेवेन्यू की बात करें तो automotive technologies, automotive after market, industrial और एक्सपोर्ट एंड अदर्स, इन चार तरह से कंपनी जो है रेवेन्यू जनरेट करता है, जो कि डेटा आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो गाइस कंपनी का रिजल्ट बहुत ही एवरेज है, उतना अच्छा रिजल्ट पेश नहीं किया। तो हम लोग वीडियो कहीं पर एंड करते हैं। अगर कोई डाउट हो कमेंट बॉक्स में पूछे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल then bye.